क्लास मैंने आपको National Income के तीनों मेथड करा दिए थे, प्रोडक्शन मेथड, इनकम मेथड और एक्सपेंडिचर मेथड। हमने मेथड तो सारे कंप्लीट कर लिए थे। अब कुछ क्वेश्चंस और हैं जिनको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो हम लोग बनाने वाले हैं अभी। National Income टॉपिक में काफ़ी सारे और क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, वो बना लेंगे तो आज हमारा ये खत्म हो जाएगा टॉपिक। फिर नेक्स्ट क्लास में जो है थियरी इसकी वो हम लोग वो पढ़ लेंगे, थियरी वगैरह, ठीक है। तो आ जाओ फटाफट क्वेश्चन, सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 23 पे आओ। अब 1 से लेकर 40 तक जितने भी क्वेश्चन दिए हैं ना मैंने आपको, वो सारे बन जाएँगे आपसे। अब जितने भी क्वेश्चन मैंने दिए हैं आपको वो सब आप बना लोगे। 23 क्वेश्चन पे आओ। 23 में आपको निकालना क्या है क्लास, National Income निकालना है और ये है कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज़। तो सबसे पहले मुझे बताओ ये कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज़ किस मेथड में आता है? इनकम मेथड में आता है, एक्सपेंडिचर मेथड में आता है या प्रोडक्शन मेथड में? कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज़ किस मेथड के अंदर आता है? एग्जैक्टली इनकम मेथड में आता है। तो हमें इसको निकालने के लिए इनकम मेथड का फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, ओके। और जो National Income है वो हम निकालेंगे तो हम किस मेथड से निकालेंगे National Income? National Income जो हम कैलकुलेट करेंगे, National Income, वो National Income हम लोग एक्सपेंडिचर मेथड से करेंगे कैलकुलेट, इनकम से नहीं कर सकते। ये इनकम में आपको ये गिवन ही नहीं है। अगर आपको कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज ही गिवन नहीं है तो आप कैसे National Income निकाल सकते हो, खुद सोचो। अगर आपको कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज ही गिवन नहीं है तो आप एनडीपीएफसी निकाल ही नहीं सकते। तो हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे देख लो। हम सबसे पहले करेंगे by using in expenditure method, by using expenditure method formula लिख के पूरा <clears throat> एक्सपेंडिचर मेथड से क्या निकलेगा, जीडीपी एमपी। तो प्राइवेट कंजप्शन 400, गवर्नमेंट कंजप्शन आपको दे रखा होगा कहीं ना कहीं, ये हो गया 100। ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन, लेकिन यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, नेट डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन। अगर आपको नेट दिया हुआ है तो नेट में आपको क्या ऐड करना पड़ेगा, डेप्रीशिएशन, तब बनेगा वो ग्रॉस। नेट छोटा होता है, शुरू से सिखा रखा है मैंने आपको, नेट में डेप्रीशिएशन ऐड करोगे तो ग्रॉस बनेगा। क्लियर है यहाँ तक? फिर प्लस नेट एक्सपोर्ट, वो दे रखा है 40 आपको। तो ये पूरा सॉल्व करके आएगा GDP MP, gross domestic capital formation. Add करो फटाफट कितना आ रहा है और फिर इसको कन्वर्ट करो एनएनपीएफसी में। इसको कन्वर्ट करो एनएनपीएफसी में, गिवन है जीडीपी एमपी, जीडीपी एमपी निकालो, एनएनपीएफसी में कन्वर्ट करो। कितना आ रहा है ये, 670 आ रहा है।
तो आप कन्वर्ट करो ग्रॉस से नेट में जाने के लिए माइनस डेप्रिसिएशन, डोमेस्टिक से नेशनल में आने के लिए प्लस एन एफ आई ए, और एम पी से एफ सी में जाने के लिए माइनस एन आई टी, एम पी से एफ सी में जाने के लिए माइनस एन आई टी। तो जी डी पी एम पी आपको दे रखा है 670, डेप्रिसिएशन आपको दे रखा है यहाँ पे consumption of fix capital 50, net factor income from abroad ढूंढना जरा, ये रहा net factor income from abroad minus का 10 दे रखा है, और नेट इनडायरेक्ट टैक्स आपको दे रखा है 60, तो यहाँ पे आंसर आ गया 550। ये पहला पोर्शन आ गया। अब हमको इनकम मेथड का फॉर्मूला लगाना है। अब हमें क्लास इनकम मेथड का फॉर्मूला लगाना है, क्योंकि इनकम मेथड से ही आपका जो निकलेगा वो निकलेगा कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज़। तो इनकम मेथड का हम लगाते हैं फॉर्मूला ताकि कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज़ आपका आ जाए, ठीक है। तो इनकम मेथड में आपको सबसे पहला कंपोनेंट क्या चाहिए, एनडीपीएफसी, और गिवन क्या है तुम्हारे पास, एनएनपीएफसी। एनएनपीएफसी तुमने ऊपर निकाल रखा है ना 550। अब एनएनपीएफसी की मदद से एनडीपीएफसी निकाल लो। तो नेशनल से डोमेस्टिक में जाने के लिए माइनस एनएफआई है, तो एनएफआई आपको माइनस का 10 दे रखा है, तो कुल मिला के वो प्लस हो जाएगा 560। तो एनडीपीएफसी आपको निकालना है, एनएनपीएफसी आपको गिवन दे रखा है, तो आपने इसको सॉल्व किया, आपके पास एनडीपीएफसी आ गया 560। आप N N, N D P F C किसी से भी निकाल सकते थे, आप चाहते जी डी पी एम पी से भी निकाल लेते, आंसर 560 ही आता, थोड़ा सा लेंदी होता हुआ आंसर 560 ही आता। अब एनडीपीएफसी का जो फॉर्मूला है वो देख लो आप, मुझे बताओ National Income का जो फॉर्म, जो इनकम मेथड से फॉर्मूला क्या है, NDPFC is equal to compensation of employees plus rent plus royalty plus interest plus profits plus mix income. यही तो फॉर्मूला होता है इनकम मेथड का। तो एनडीपीएफसी है 560, इसीलिए निकाला मैंने एनडीपीएफसी। कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज निकालना है आपको, रेंट ढूंढो कितना है यहाँ पे, रेंट है 180, रॉयल्टी 15, इंटरेस्ट 120, प्रॉफिट 85, और मिक्स इनकम इस पूरे क्वेश्चन में कहीं भी दिया हुआ नहीं है। तो 180, 15, 120, 85, 180, 15, 120 और 85। सॉल्व करके मुझे बताना कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज़ कितना आ रहा है। ये पूरा सॉल्व करो कितना आ रहा है, 180 प्लस 120 300, ये हो गया 400, ये है 560। तो कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज़ आ गया आपका 160। ये लो क्लास पूरा क्वेश्चन।
ट्वेंटी थ्री, ये ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन हमारा पूरा हो गया सॉल्व। तो ये क्वेश्चन आता है छः नंबर का, ठीक है। तो सबसे पहले आपने National Income निकाला एक्सपेंडिचर मेथड से, उसके बाद आपने क्या निकाला क्लास, एनडीपीएफसी। क्यों? क्योंकि इनकम मेथड के फॉर्मूले में एनडीपीएफसी लगाना है और वो है नहीं, तो मैंने एक को कन्वर्ट करके एनडीपीएफसी निकाला, फिर फॉर्मूला पुट किया तो कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज आ गया कितना, 160। कोई दिक्कत परेशानी क्लास इस क्वेश्चन बताओ। एक और क्वेश्चन देखते हैं हम क्लास, आ जाओ फटाफट 24 क्वेश्चन पे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है क्लास 24, पेपर में भी आ चुका है और 6 नंबर का क्वेश्चन है बिल्कुल 24 क्वेश्चन। सब लोग आ जाओ क्वेश्चन नंबर 24। अब क्लास 24 क्वेश्चन के अंदर आपको दो चीज़ें इसमें क्लास पूछी गई हैं आपको। पहला gross domestic product at factor cost यानी कि G D P F C, और दूसरा है फैक्टर इनकम टू अब्रॉड यानी FITA. Gross domestic product at factor cost और F I T A FITA, ये दो चीज़ें क्लास आपको पूछी गई हैं। Gross domestic product at factor cost और factor income to abroad FITA, ये दो चीज़ें आपको पूछी गई हैं। तो अब सबसे पहला सवाल है मेरा कि आप कौन सा मेथड लगाओगे जीडीपी एफसी को निकालने के लिए। तो इस क्वेश्चन में मुझे इनकम मेथड के कंपोनेंट दिए हुए हैं, मतलब रेंट रॉयल्टी इंटरेस्ट प्रॉफिट दिया हुआ है, कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज दिया हुआ है, तो मैं इनकम मेथड लगाऊंगा। एक्सपेंडिचर का आइटम गिवन नहीं है, प्रोडक्ट मतलब कि प्राइवेट कंजप्शन नहीं दिया हुआ है, गवर्नमेंट कंजप्शन नहीं दिया हुआ है, है ना, ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन दिया पर नेट एक्सपोर्ट नहीं दिया, तो हम इनकम तो लगा नहीं सकते, तो हम एक्सपेंडिचर मेथड लगाएंगे। <clears throat> Question 24, by using expenditure method, by using expenditure method, copy में करते चलो सब लोग ध्यान रखना। एक्सपेंडिचर मेथड, आप एक्सपेंडिचर मेथड लगाकर क्या निकालोगे, GDP MP. By using expenditure method GDP MP. तो जीडीपी एमपी कैसे निकलता है? अच्छा एक सेकंड क्लास, एक्सपेंडिचर नहीं ना, इनकम, एक्सपेंडिचर का तो आइटम ही गिवन नहीं है, सॉरी, इनकम लगाओगे बाय यूजिंग इनकम मेथड। तो इनकम मेथड से क्या निकलता है बताओ जरा, एनडीपीएफसी। इनकम मेथड से एनडीपीएफसी निकलता है। तो एनडीपीएफसी कैसे निकालोगे आप इनकम मेथड से? इनकम मेथड से एनडीपीएफसी निकलेगा। तो एनडीपीएफसी आप कैसे निकालते हो? सबसे पहला कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज दिया, दिया हुआ है। वैसे एग्जाम में आप फॉर्मूला लगा के करना, रेंट रॉयल्टी इंटरेस्ट प्रॉफिट, तो रेंट 150 है, रॉयल्टीज क्वेश्चन में दिया हुआ नहीं है, इंटरेस्ट है हंड्रेड और जो प्रॉफिट्स है वो दे रखा है टू हंड्रेड। अगर आपको प्रॉफिट दिया हुआ है ना तो आपको undistributed profit, dividend, corporate tax ये सब लेने की जरूरत नहीं है। तो एनडीपीएफसी मेरा हाँ आ चुका है क्लास बारह सौ पचास, पर मुझे निकालना क्या है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, जीडीपीएफसी निकालना है। गिवन क्या है, एनडीपीएफसी। तो नेट से ग्रॉस में आने के लिए प्लस क्या करोगे, डेप्रीशिएशन। ध्यान से समझना जरा, आप क्वेश्चन में ढूंढो सब लोग डेप्रीशिएशन कितना है। क्वेश्चन में डेप्रीशिएशन जरा ढूंढो आप कि डेप्रीशिएशन आपको कितना दे रखा है क्वेश्चन में। डेप्रीशिएशन आप ढूंढ लो क्वेश्चन में आपको कितना दे रखा है, सब लोग डेप्रीशिएशन चेक करो कितना दिया हुआ है। तो आपको इसमें मिलेगा डेप्रीशिएशन क्वेश्चन में नहीं दिया। क्लास ध्यान रखना, आप इसको जीरो मत मान लेना। आज मैं आपको सिखा देता हूँ डेप्रीशिएशन कैसे निकालना है, कैलकुलेशन ऑफ डेप्रीशिएशन। ध्यान से सुनो, अगर किसी क्वेश्चन में डेप्रीशिएशन नहीं दिया हुआ है और उसे निकालने का भी कोई रास्ता नहीं है, तब आप उसको जीरो मानते हो। जब डेप्रीशिएशन आपको नहीं दिया हुआ है और उसे निकालने का भी कोई रास्ता नहीं दे रखा है तो आप उसको जीरो मानते हो। लेकिन ध्यान रखना, इस क्वेश्चन में डेप्रीशिएशन जो है, इस क्वेश्चन में डेप्रीशिएशन नहीं दिया, लेकिन उसे निकालने का तरीका है। पता है क्या, आप एक चीज नोटिस करना, ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन और net fix capital formation, gross और नेट का डिफरेंस क्या होता है, डेप्रीशिएशन। तो इन दोनों की मदद से मैं डेप्रीशिएशन निकालने जा रहा हूं। एक छोटा सा क्वेश्चन सबसे पूछ रहा हूं, जरा मुझे बताना सब लोग। ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन दे रखा है तीन सौ, नेट डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन दे रखा है दो सौ, तो बताओ डेप्रीशिएशन कितना आएगा। ग्रॉस और नेट सब कुछ सेम है, देखो डीसीएफ, सब लोग देखो डीसीएफ और डीसीएफ बिल्कुल सेम है। अंतर किसका है क्लास, अंतर किसका है? अंतर है ग्रॉस का और नेट का। अंतर जो दे रखा है आपको वो ग्रॉस और नेट का ही अंतर दे रखा है, समझ रहे हो बात को? तो अब मुझे बताओ डेप्रीशिएशन कितना है, सबका आंसर आने लगा है, फटाफट बताओ। डेप्रीशिएशन हंड्रेड है, <clears throat> very good Shivam Parvesh Shashank, depreciation आ गया हंड्रेड, दीपांशु हंड्रेड है, गुड। अब ध्यान समझना, डेप्रीशिएशन हंड्रेड आ गया, लेकिन एक बात मुझे बताओ, अगर मैं यहां लिख दूं net domestic fixed capital formation, तो आप डायरेक्टली माइनस करके आंसर नहीं निकालोगे, ध्यान रखना, क्योंकि उसमें फिक्स लगा हुआ है, फिक्स, समझ रहे हो बात को? अगर फिक्स लग गया एक में तो वो सेम थोड़ी है, फिर आप नहीं निकाल सकते। कैसे निकालना है सुनो मेरी बात, ये क्या दे रखा है, Class gross domestic capital formation दे रखा है और ये चीज क्या है class, net fixed capital formation 200 है ना। तो net domestic fixed capital formation, net fixed capital formation का मतलब net domestic fixed capital formation. Okay, तो बच्चों बताओ जरा, नेट से ग्रॉस में आने के लिए प्लस करेंगे डेप्रिसिएशन, डोमेस्टिक डोमेस्टिक सेम है, वो तो सेम ही रहता है। यहाँ पे फिक्स को हटाने के लिए चेंज स्टॉक भी ऐड करेंगे। अगर ये फिक्स लिखा हुआ है net domestic fixed capital formation, तो मैंने पहले पढ़ा रखा है आपको, अगर फिक्स लिखा है तो चेंज स्टॉक भी ऐड करेंगे। तो ये आपको दे रखा है 300, ये दे रखा है 200, डेप्रिसिएशन मुझे निकालना है और चेंज इन स्टॉक जो मुझे दिया हुआ है वो दिया 50। तो अगर मैं इसको सॉल्व करता हूं तो मेरा जो डेप्रिसिएशन आएगा वो आएगा 50। बच्चों सीधी सी बात है, दोनों आइटम में से पक्की बात है एक ग्रॉस दिया होगा दूसरा नेट दिया होगा, दोनों में से एक ग्रॉस दिया होगा दूसरा नेट दिया होगा। तो जो नेट दिया हुआ है उसको आपने ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन में कन्वर्ट करना है। लाइक ये दिया हुआ नेट फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन 200 और ये दिया है ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन 300। तो ग्रॉस डोमेस्टिक तो ये है ही, इसको भी ग्रॉस डोमेस्टिक बना दो, दोनों को मैच कर दो, आ जाएगा आंसर। डेप्रिसिएशन 50, फिर यहाँ पे आप रख देना डेप्रिसिएशन 50, ये आएगा 1250। तो सॉल्व करके आ जाएगा gross domestic product at factor cost 1300। इसको सॉल्व करके जो अमाउंट आएगा वो आएगा 1300। तो पहला हमारा आंसर आ गया 1300 का, ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन 1300 आ गया। चलो अब मैं आपको एक क्वेश्चन पूछता हूँ, आप मुझे डेप्रिसिएशन निकाल के बताओ जरा कोई, देखते हैं कितने लोग सही बताते हैं, ठीक है। Gross domestic fixed capital formation दे रखा है 350 और नेट डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन दे रखा है 100, ठीक है, और चेंज इन स्टॉक दिया हुआ है 50, चेंज इन स्टॉक दिया 50। जरा आप सब में से कोई मुझे कैलकुलेट करके बताओगे डेप्रिसिएशन कितना आ रहा है? सोच समझ के बताना क्लास। दोनों को ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन में चेंज कर दो, सिंपल सी बात है। दोनों जो कंपोनेंट दिया हुआ है एक जैसा ही तो है, दोनों एक ही चीज का पार्ट है, तो दोनों को class gross domestic capital formation में आप कन्वर्ट कर दो। क्लियर है क्लास यहाँ तक? दोनों को आप ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन में कन्वर्ट कर दो और मुझे बताओ क्लास के डेप्रिसिएशन कितना आ रहा है। हर कोई मुझे बताओ डेप्रिसिएशन कितना आ रहा है। दोनों को आप ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन में कन्वर्ट कर दो। 200 आ रहा है, देखते हैं क्लास कितने लोगों का सही है। सबने दिमाग लगा के किया होगा, रट्टा किसी ने नहीं मारा होगा, ध्यान रखना। 200 आ रहा है, अभी तक सबका आंसर 200 है।
और किसी को कोई आंसर है क्लास? फटाफट जल्दी से बता दो। और किसी कोई आंसर? अभिनव का आ रहा है तीन सौ, शिवम का तीन सौ आ रहा है, बाकी सबका दो सौ आ रहा है, अनामिक अनामिका ढाई सौ आ रहा है आपका, आकाश तीन सौ। चलो मेरी बात समझना जरा, सब लोग जरा मेरी बात को समझना अच्छे से। सुनो, ये क्या दिया हुआ है? Gross domestic fixed capital formation. तो जहां फिक्स्ड होता है वहां पे हमें क्या ऐड करना पड़ता है? Change stock. देख लो सब लोग, बहुत ज्यादा बच्चों ने गलती की है। अर्चना सही है आपका, विक्रम सही है, पूर्वा सही है, अमनदीप सही है, बहुत बच्चों ने गलती की है। Gross domestic fixed capital formation में क्या ऐड होगा? चेंज स्टॉक। और इधर क्या है? नेट डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन, तो इसमें ऐड होगा सिर्फ डेप्ट। मतलब मुझे इसको भी ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन बनाना है और इसको भी ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन बनाना है, फिर दोनों को इक्वल करना है। आपने दिमाग लगाया नहीं, आपने इधर जोड़ दिया चेंज स्टॉक, पता नहीं इधर क्यों जोड़ दिया आपने। भैया इधर थोड़ी कोई फिक्स लिखा हुआ है, फिक्स किधर लिखा हुआ है? इधर लिखा हुआ है, तो चेंज स्टॉक किधर जुड़ेगा? इधर जुड़ेगा। तो ये आपको दे रखा है तीन सौ पचास, ये आपको दे रखा है पचास, ये आपको दे रखा है क्लास सौ, और ये आपको दे रखा है डेप। तो भैया तीन सौ पचास प्लस सौ, ये आ गया चार सौ, चार सौ is equal to सौ प्लस डेप, तो यहाँ पर डेप आ गया तीन सौ। तो जिन जिन ने दो सौ बोला है, पता उन्होंने क्या किया, उन्होंने इधर भी इधर ऐड कर दिया चेंज स्टॉक। अरे भाई इसमें थोड़ी चेंज स्टॉक ऐड करोगे, इसमें थोड़ी फिक्स लिखा हुआ है, फिक्स तो इधर लिखा हुआ है। तो पिछला क्वेश्चन अलग था, ये क्वेश्चन अलग है। पिछले क्वेश्चन में ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन था और इसमें फिक्स लगा हुआ था, तो आपने इधर आपने ऐड किया। तो गलती सुधार लो, ऐसी मिस्टेक करोगे तो कैसे चलेगा काम। थोड़ा दिमाग तो लगाओ, जहां फिक्स लिखा होगा वहीं तो चेंज स्टॉक ऐड करोगे, फिक्स जहां लिखा है चेंज स्टॉक वहीं तो ऐड करोगे, ये थोड़ा ना कि आप कहीं भी ऐड कर दोगे चेंज स्टॉक। चलो अब ये तो क्लास हो गया हमारा, तेरह सौ आ गया आंसर पिछले क्वेश्चन का। तो अब अगर आप इस क्वेश्चन में देखो तो एक ये कंपोनेंट गिवन है, चेक करना क्या गिवन है बताओ, gross national product at market price है ना। तो हमें काम करते हैं ना, हमने जो जीडीपी एफसी एक्सपेंडिचर मतलब कौन सा लगाया, हाँ इनकम, जो हमने इनकम मेथड लगाकर किया है, जो जीडीपी एफसी हमने इनकम मेथड लगाकर किया है, उसी को हम इससे भी तो डायरेक्टली कन्वर्ट करके निकाल सकते थे। क्या गिवन है ये, जीएनपी एमपी गिवन है, कन्वर्ट करके भी निकाल सकते थे। तो करके देखते हैं क्लास एक बार। हमें निकालना क्या था, जीडीपी एफसी।
हमें निकालना क्या है? जीडीपी एफसी। गिवन क्या दे रखा है? जीएनपी एमपी। हमें गिवन क्या दे रखा है? जीएनपी एमपी। तो कन्वर्ट करते हैं, जी से जी सेम है, इससे आप माइनस करोगे एनएफआई है, पीपी सेम है, एमपी से एफसी में माइनस करोगे एनआईटी। समझ रहे हो बात को? तो हम कन्वर्ट करके ऐसे डायरेक्टली निकाल सकते थे, तो उसी को कोशिश कर रहे हैं निकालने की। तो ये जीएनपी एमपी हमारा कितना दे रखा है? चौदह सौ दे रखा है, माइनस एनएफआई है। एनएफआई है तो इसमें दिया हुआ नहीं, इसका फॉर्मूला है फीफा माइनस फीटा। एनएफआई का फॉर्मूला क्या है? फीफा माइनस फीटा। तो फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड दे रखा है सिक्सटी, लेकिन इस पूरे क्वेश्चन में फीटा दिया हुआ नहीं है क्योंकि फीटा तो निकालना है। बात को समझना, इस क्वेश्चन में फीफा तो सिक्सटी दिया हुआ है लेकिन फीटा निकालना है। फीफा तो आपको सिक्सटी दिया हुआ है तो फीटा आपको निकालना है। जब फीटा आपको क्वेश्चन में दिया हुआ नहीं है और वो निकालने के लिए बोला है तो आप उसको जीरो नहीं मान सकते। गलती से भी कोई बच्चा फीटा को जीरो मत मानना। अगर कोई नॉर्मल क्वेश्चन होता फीटा नहीं दे रखा तो मैं जीरो मान लेता, लेकिन इस क्वेश्चन में फीटा दिया नहीं है पर फीटा पूछा है। अरे यार, जो चीज़ क्वेश्चन मांग रहा है आप उसको जीरो कैसे मान लोगे? जो मांग रहा है उसको मानते थोड़ी है, वो तो हम सॉल्व करके निकालते हैं। और एनआईटी कितना दिया हुआ आपको? ये दे रखा है वन ट्वेंटी, ये रहा एनआईटी वन ट्वेंटी दे रखा है। तो यानी कि अगर हम जीडीपी एफसी इस तरीके से निकालते तो, तो हम नहीं निकाल पाते, क्योंकि हमारे पास फीटा भी गिवन नहीं है और ये भी गिवन नहीं, तो सॉल्व हो ही नहीं पाता ये क्वेश्चन। इसीलिए मैंने इस क्वेश्चन को इनकम मेथड से सॉल्व किया। और अब मैं जीडीपी एफसी निकाल चुका हूँ तेरह सौ, तो मैं यहाँ रख दूंगा तेरह सौ, और अब मैं सॉल्व करूंगा तो मेरा फीटा आ जाएगा क्योंकि क्वेश्चन में फीटा पूछा हुआ है। क्लियर है क्लास? तो सॉल्व करते हैं। तेरह सौ इज इक्वल टू चौदह सौ माइनस साठ, और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फीटा ध्यान रखना, और माइनस एक सौ बीस। तो इसे सॉल्व करेंगे यहाँ पे, तो fourteen hundred minus sixty minus एक सौ बीस, तो ये आ गया तेरह सौ माइनस ट्वेल्व ट्वेंटी। आपका फैक्टर इनकम टू अब्रॉड जो फीटा है वो निकल के आ जाएगा eighty. Factor income to abroad जो है वो एटी निकल के आएगा। ओके, कोई ट्रिक वगैरह नहीं है परवेज, इसका काम करना है, ट्रिक क्या करना है इसमें, आपको कैलकुलेट करना है, इसमें ट्रिक थोड़ी कोई होता है। तो ये हो गया पूरा का पूरा क्वेश्चन। तो हमने किया क्या, सुनना मेरी बात को। पहले स्टेप में हमने इनकम मेथड लगाया, इनकम मेथड लगा के हमने एनडीपीएफसी निकाला, फिर एनडीपीएफसी को कन्वर्ट कर दिया जीडीपीएफसी में, हमारा आंसर आ गया। फिर क्वेश्चन में फीटा पूछा है, तो फीटा तो तभी निकलेगा ना जब कोई चीज़ एमपी और एफसी में कन्वर्ट होगी, क्योंकि एनपी और आ, मतलब कि सॉरी कोई चीज़ डोमेस्टिक और नेशनल में कन्वर्ट होगी तभी तो फीटा निकलेगा। तो हमको क्वेश्चन में जीएनपी एमपी दिया हुआ है, हम उसे कन्वर्ट करते हैं जीडीपी एफसी में। जीडीपी एफसी तो हम निकाल रखा है, फिर भी कन्वर्ट करते हैं। जब कन्वर्ट करेंगे ना हम लोग, तो यहाँ पे एनएफआईए में फीफा माइनस फीटा होता है, तो फीटा क्वेश्चन में दिया हुआ नहीं है, तो फीटा हम निकाल लेंगे। क्लियर है क्लास यहाँ तक?
एमसीक्यू में होगा तो भी कैलकुलेट करना पड़ेगा आपको, ये सब चीज़ कैलकुलेट ही करना पड़ेगा। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन हो गया हम लोगों का। अब एक और क्वेश्चन देखते हैं, एक और क्वेश्चन देखते हैं तो क्लास थोड़ा सा कुछ डिफरेंट पॉइंट हो। चलो इस पे आ जाओ सब लोग जल्दी से, सेम टू सेम वैसे ही क्वेश्चन है जो मैंने अभी बनाया, कॉम्पनसेशन एम्प्लॉयज वाला ट्वेंटी नाइन। आप सब लोग ट्राई करो, मैं थोड़ा सा आपको <clears throat> हिंट दे देता हूँ, आप बनाना चालू करो। पूछा क्या है class, gross domestic capital formation, तो ये किस मेथड में होता है बताओ class? Gross domestic capital formation किस मेथड में होता है class? Gross domestic capital formation जो है वो आपका जो मेथड है एक्सपेंडिचर उसमें होता है, ठीक है। तो आप एक्सपेंडिचर मेथड तो लगा नहीं सकते, ऑपरेटिंग सरप्लस पूछा है वो इनकम मेथड में होता है, तो आप इनकम मेथड भी अभी लगा नहीं सकते। आप जरा क्वेश्चन को ढंग से देखोगे ना तो क्वेश्चन में कोई चीज़ क्लास मिसिंग, कोई चीज़ आपको ऑलरेडी दे रखी होगी, वो क्या है, National Income. सुनना मेरी बात को, सब लोग स्टेप सुन लो, फिर आप अपने आप करके आंसर देखो, दे रखा है निकालो। आपको दे क्या रखा है, National Income. तो पहला स्टेप आप National Income को जीडीपी एमपी में कन्वर्ट कर दो, और फिर जीडीपी एमपी का फॉर्मूला क्या होता है, private consumption plus government consumption plus gross domestic capital formation plus net export. वो लगाओगे तो ये आ जाएगा आपका। फिर आप इसी से निकालो एनडीपीएफसी, इसी से एनडीपीएफसी निकालो, और एनडीपीएफसी जब निकालोगे आप इससे, तो एनडीपीएफसी से तुम्हारा क्या आ जाएगा, ऑपरेटिंग सरप्लस, क्योंकि एनडीपीएफसी इनकम का फॉर्मूला है। और इनकम में क्या लगाओगे क्लास, इनकम में लगाओगे आप एनडीपीएफसी निकालने के लिए compensation of employees plus rent plus royalty plus interest plus profit plus mix income. तो आप सीधा लगाना compensation of employees plus operating surplus, rent royalty interest profit की जगह operating surplus plus mix income, तो आपका ऑपरेटिंग सरप्लस निकल आएगा। चलो कन्वर्ट करो फटाफट, अपने आप ट्राई करो सब लोग और मुझे बताओ आंसर कितना आ रहा है। पहला ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन बताओ, फिर आप बताओगे ऑपरेटिंग सरप्लस। जल्दी से सब लोग ट्राई करो अपने आप, नहीं बनता तो मैं कराऊंगा, पर थोड़ा आप भी प्रैक्टिस करो, जल्दी से बनाओ, बनाओ क्लास फटाफट यहाँ तक। शिवम अभिनव का आ गया, बाकी सब लोग निकालो, आप लोग ट्राई करो, मैं भी आपके साथ साथ बना रहा हूँ, पर आप अपना बनाओ, ठीक है। इस क्वेश्चन में आपको दे रखा है National Income, तुम पर पहले निकालोगे डोमेस्टिक इनकम एनडीपीएफसी। तो नेशनल से डोमेस्टिक में जाने के लिए माइनस एनएफआईए, नेशनल से डोमेस्टिक में जाने के लिए माइनस एनएफआईए, और क्लास एनडीपीएफसी हमें निकालना है, एनएनपीएफसी हमको दे रखा है, तो एनडीपीएफसी हमारा आ जाएगा बाईस एक सौ माइनस, ढूंढना जरा NFIA, net factor income from abroad minus का वन फिफ्टी है, तो ये भी माइनस है, माइनस का वन फिफ्टी, कुल मिला के प्लस का वन फिफ्टी हो जाएगा, ठीक है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। फिर एनडीपीएफसी का फॉर्मूला क्या होता है, compensation of employees plus operating surplus plus plus mix income, operating surplus और प्लस मिक्स्ड इनकम। तो कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज़ जो है वो आपको अगर नहीं दिया गया है कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज़, तो आप वेजेस एंड सैलरी ले लेते हो, वो बारह हज़ार है, plus operating surplus plus mix income, mix income चार हज़ार आठ सौ है, फोर्टी एट हंड्रेड, ये आपको दिया हुआ बाईस हज़ार दो सौ पचास। तो आप सॉल्व कर लो, बारह हज़ार प्लस चार हज़ार आठ सौ, सोलह आठ सौ, तो माइनस करके आ गया यहाँ पे ऑपरेटिंग सरप्लस, हमारा आंसर आ गया, आप चेक कर लेना, ऑपरेटिंग सरप्लस 5450, ये आ गया आपका ऑपरेटिंग सरप्लस 5450, ठीक है। अब हमको फिर जीडीपी एमपी निकालना है, ठीक है, National Income दे रखा है ना आपको एनएनपीएफसी, उसी की मदद से जीडीपी एमपी निकालना है, क्योंकि gross domestic capital formation GDP MP के फॉर्मूले में आएगा। तो नेट से ग्रॉस में आने के लिए प्लस डेप, और नेशनल से डोमेस्टिक में आने के लिए माइनस एनएफआईए, और एफसी से एमपी में आने के लिए प्लस एनआईटी, ठीक है। तो हमको जीडीपी एमपी निकालना है, एनएनपीएफसी है बाईस हज़ार एक सौ, है ना, twenty two thousand one hundred plus depreciation. तो डेप्रिसिएशन आपको क्वेश्चन में देखो ये दे रखा है five hundred minus N F I A, net factor income from abroad, net factor income from abroad है वो माइनस का वन फिफ्टी है, plus N I T net indirect tax वो दे रखा है सेवन हंड्रेड। ओके, तो सॉल्व कर लेते हैं इसको, जो सेवन हंड्रेड दिया हुआ है, twenty two thousand one hundred plus five hundred plus one fifty plus seven hundred, तो ये आ गया टू थ्री फोर फाइव जीरो। और क्लास ये जो ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन है, जो ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन है, इस ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन को अगर आपने कैलकुलेट करना है एक्सपेंडिचर मेथड से, तो सबसे पहले क्या लेते हो, प्राइवेट कंजप्शन। ढूंढो जरा प्राइवेट कंजप्शन कितना दिया हुआ है, 7200। फिर ऐड करोगे गवर्नमेंट कंजप्शन, गवर्नमेंट कंजप्शन, तो गवर्नमेंट कंजप्शन दे रखा है 6100। तो ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन दिया हुआ नहीं है, प्लस नेट एक्सपोर्ट 3400। ओके, सॉल्व कर लो इसको। 7200 है, 6100 है, 3400 है, तो 23,450 तो ये हो गया, माइनस 16,700, तो हमारा आ जाएगा gross domestic capital formation 6750। Gross domestic capital formation आ गया 6750। ओके, तो ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन निकाल लिया। तो आप समझ रहे हो ना कैसे करना होता है, मतलब आइटम आपका आंसर गिवन है, अंदर की कोई चीज निकालनी है। और पहले हमको ऑपरेटिंग सरप्लस गिवन होता था, gross domestic capital formation given होता था, तो हम National Income निकालते थे। अब के क्वेश्चन में National Income ही दे रखा है आपको और आपको बाकी चीजें निकालनी है। समझ रहे हो बात को? National Income दे रखा है और आपको बाकी चीजें निकालनी है। तो इस तरीके से क्वेश्चन बनाना है। चलो अब देखते हैं जरा अगला क्वेश्चन। ये आ गया हमारा आंसर। एक और क्वेश्चन देखते हैं। चलो ये तो हो गया क्वेश्चन 29। अब एक और क्वेश्चन चेक करते हैं, इसी टाइप का क्वेश्चन एक और, उसको चेक कर लेते हैं। देखो जरा ये क्वेश्चन आप लोग बनाओगे, 30 क्वेश्चन, सब लोग जरा ट्राई करना। कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज पूछा है, 2020 का जो सीबीएसई का सैंपल पेपर था ना, उसी का ही क्वेश्चन है। 2020 का जो सैंपल पेपर है सीबीएसई का, उसी का ही क्वेश्चन है। और अभी जो नया सैंपल पेपर आया है, एक बार हम चैप्टर खत्म करके फिर देखेंगे क्वेश्चंस को। बट अभी आप लोग फटाफट क्वेश्चन नंबर 30 जो है वो बनाओ। आपको कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज निकालना है, यानी कि अगर आप एनडीपीएफसी को निकाल लेते हो क्लास, अगर आप एनडीपीएफसी निकाल लेते हो तो एनडीपीएफसी अगर आपका निकल गया मान लो, तो एनडीपीएफसी का फॉर्मूला लगा दोगे तो कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज आ जाएगा, जैसा हम लोग हमेशा निकालते आ रहे हैं अभी तक। अगर एनडीपीएफसी मिल गया तो समझ लो कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज भी आ जाएगा आपको। क्लियर है यहाँ तक? तो आप चेक करो, यहाँ पे आपको क्या दे रखा है, जीडीपी एमपी। तो हमको निकालना क्या है क्लास, हमको निकालना है एनडीपीएफसी और गिवन क्या दे रखा है, जीडीपी एमपी। तो क्या करते हैं, ग्रॉस से नेट में आने के लिए माइनस डेप्रिसिएशन, एमपी से एफसी में आने के लिए माइनस एनआईटी। तो जीडीपी एमपी क्लास 200 है, डेप्रीशिएशन दे रखा है क्लास फिफ्टी और नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस आपको इस क्वेश्चन में N I T M P C minus N I T N I T आपको इस क्वेश्चन में दिया हुआ है इनडायरेक्ट टैक्स दिया हुआ है दस। जीएसटी नेट टैक्स है सब्सिडी दिया हुआ नहीं है। तो टू फोर्टी आ गया आपका एनडीपी एफसी फिर एनडीपी एफसी का फॉर्मूला क्या होता है? कॉम्पनसेशन ऑफ़ एम्प्लॉयज़ वो तो आपको निकालना ही है। रेंट रॉयल्टी इंटरेस्ट प्रॉफिट तो रेंट कितना दिया है क्लास? पच्चीस। रेंट दिया है क्लास पच्चीस। रॉयल्टी आपको जो इसमें दिया नहीं है, इंटरेस्ट दिया हुआ है क्लास फोर्टी फाइव, इंटरेस्ट दिया है फोर्टी फाइव, और रेंट रॉयल्टी इंटरेस्ट और प्रॉफिट्स। तो प्रॉफिट जो है वो आफ्टर टैक्स दे रखा है। प्रॉफिट जो दे रखा है आपको वो आफ्टर टैक्स दे रखा है। समझ रहे हो बात को? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो हम इसमें टैक्स को ऐड करेंगे तो जो प्रॉफिट आएगा ना वो ट्वेंटी प्लस या टैक्स कितना है फाइव, तो प्रॉफिट जो है वो ट्वेंटी फाइव आएगा, ध्यान रखना। ये दो सौ दिया हुआ है। अच्छा क्लास ये टू फोर्टी नहीं आएगा शायद, ये वन फोर्टी आएगा है ना। टू फिफ्टी में से सिक्सटी घटा दोगे ना आप तो वन फोर्टी आएगा, ध्यान रखना ये वन फोर्टी आएगा। तो वन फोर्टी प्लस ये सारी चीज़ें जोड़ लो, कितना आ रहा है twenty five plus mix income तो इस क्वेश्चन में दिया हुआ ही नहीं है, मिक्स इनकम इस क्वेश्चन में दिया हुआ नहीं है, तो ये आ गया नाइन्टी फाइव। तो one forty plus ninety five two thirty five, एक सेकंड क्लास ट्वेंटी फाइव, ये सी ओ ई है, यहाँ सी ओ ई रखो, यहाँ पे रखो वन फोर्टी। तो वन फोर्टी में से आप नाइन्टी फाइव घटा दोगे, वन फोर्टी माइनस नाइन्टी फाइव, तो आपका फोर्टी फाइव आ गया आंसर। ये वन फोर्टी है, इसको मिटा देता हूँ क्लास नीचे की लाइन को। तो यहाँ पे जो सी ओ ई आएगा ना आपका वो आ जाएगा forty five. Profit after tax दे रखा है सबका, ठीक है आंसर, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दे रखा है तो आपको टैक्स ऐड करना पड़ेगा। ये प्रॉफिट ना जो बीस रुपए है वो टैक्स के बाद है, आपको टैक्स से पहले चाहिए तो आपने टैक्स ऐड करना पड़ेगा। ये थर्टी क्वेश्चन था यहाँ से यहाँ तक। तो अब आप National Income का कोई भी क्वेश्चन उठाकर आराम से बना सकते हो। सारे क्वेश्चन हमने National Income खत्म कर दिए, कोई भी क्वेश्चन उठाओ और आराम से बना लो। चलो जरा थर्टी फोर क्वेश्चन देखते हैं क्लास, आप लोग फटाफट ट्राई करो। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर अच्छा क्वेश्चन है क्लास, थर्टी फोर क्वेश्चन, जरा सब लोग देखो, बनाओ और कोशिश करो। थर्टी फोर क्वेश्चन बताना मुझे, आपको निकालना क्या है, जीडीपी, एमपी और सब्सिडी।
जीडीपी एमपी निकालना है सब्सिडी। सब्सिडी मतलब क्या है क्लास की आईटी माइनस सब्सिडी, यानी कि एफसी और एमपी का डिफरेंस है, है कि नहीं? तो आप लोग जीडीपी एमपी किससे निकालोगे? सबसे पहले ना आप इससे कोशिश करो जीडीपी एमपी निकालने का। एक आइटम दिया हुआ है, जरा ढूंढो आप, ये रहा एनएनपी एफसी है ना, एनएनपी एफसी दिया हुआ है। आप एनएनपी एफसी की मदद से जीडीपी एमपी निकालने की कोशिश करो सब लोग, जल्दी से एनएनपी एफसी की मदद से जीडीपी एमपी निकालने की कोशिश करो, ठीक है। नहीं निकलेगा तो आप लगा देना एक्सपेंडिचर मेथड, क्योंकि इसमें इनकम मेथड का कंपोनेंट तो गिवन है नहीं, एक कॉम्पनसेशन ही दिया हुआ है, रेंट रॉयल्टी इंटरेस्ट प्रॉफिट तो दिया हुआ नहीं है, तो आप एक्सपेंडिचर मेथड ही लगाओगे। ओके, एनएनपीएफसी से कन्वर्ट करो जल्दी से क्लास। आपको गिवन दे रखा है एनएनपीएफसी और आपको निकालना है जीडीपी एमपी, तो कैसे करोगे आप? नेट से ग्रॉस में आने के लिए प्लस डेप्रिसिएशन, नेशनल से डोमेस्टिक में आने के लिए माइनस एनएफआईए, एफसी से एमपी में आने के लिए प्लस एनआईटी, एफसी से एमपी में आने के लिए प्लस एनआईटी। क्लियर है यहाँ तक? तो एनएनपीएफसी कितना है class? Sixty one thousand seven hundred. Depreciation आपको दे रखा है चार हजार, ठीक है। Net factor income from abroad NFIA, net factor income from abroad, तो इस क्वेश्चन में आप अगर ढूंढो तो आपको एनएफआईए मिल जाएगा माइनस का थ्री हंड्रेड, तो दो बार माइनस है, यहाँ भी माइनस है, माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस एनआईटी। जरा ढूंढना सब लोग, एनआईटी दे रखा है क्या आपको? एनआईटी नहीं दिया है, आईटी दिया है। तो फॉर्मूला क्या होता है एनआईटी का? आईटी माइनस सब्सिडी ना, तो आईटी दिया हुआ नौ हज़ार और सब्सिडी इस क्वेश्चन में गिवन नहीं है, तो गलती से भी जीरो मत मान लेना आप लोग। सब्सिडी इस क्वेश्चन में गिवन नहीं है तो आप उसको जीरो नहीं मानोगे, क्योंकि इस क्वेश्चन में सब्सिडी मांगा है आपसे, और जो चीज मांगी होती है क्वेश्चन में आप उसको जीरो कैसे मान सकते हो? तो हम शॉर्टकट से कोशिश कर रहे थे निकालने की जीडीपी एमपी को एनएनपीएफसी से, लेकिन ये क्वेश्चन हो नहीं पाएगा, इसको यहीं छोड़ना पड़ेगा हमको, क्योंकि सब्सिडी भी गिवन नहीं है, वो भी निकालना है, और जीडीपी एमपी भी गिवन नहीं है। तो अब इसको थोड़ा सा छोड़ते हैं, ये काम जरूर आएगा।
तो हम लोग एक काम करते हैं, एक्सपेंडिचर मेथड लगा देते हैं। अब एक्सपेंडिचर मेथड लगा देते हैं। एक्सपेंडिचर मेथड से हम लोगों को क्या मिल जाएगा, जीडीपी एमपी मिल जाएगा। तो एक्सपेंडिचर मेथड में पहला कंपोनेंट क्या होता है, प्राइवेट कंजप्शन। ढूंढो कितना दे रखा है, चौवालीस हज़ार, government seven thousand, forty four thousand private consumption, seven thousand government consumption. Gross domestic capital formation नहीं दे रखा है, यहाँ ढंग से देखना, यही गलती जल्दीबाजी में हो जाती है। ग्रॉस फिक्स दिया हुआ है, तो अगर फिक्स दिया हुआ है तो मुझे ऐड करना पड़ेगा चेंज स्टॉक। तो ये एडिशन टू स्टॉक ही चेंज स्टॉक होता है, ठीक है, और प्लस नेट एक्सपोर्ट। तो ढूंढो जरा नेट एक्सपोर्ट कितना है। अभी नेट एक्सपोर्ट नहीं दिया हुआ है, एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट कर दो, आ जाएगा net export. Export minus import, यहाँ पे एक्सपोर्ट कम है इंपोर्ट ज़्यादा है तो माइनस में आएगा। तो ये पूरा का पूरा सॉल्व करेंगे तो हमारा आ जाएगा पहला आंसर जीडीपी एमपी। चेक करते हैं जरा कितना है, चौवालीस हज़ार प्लस सात, forty four plus seven plus ये ten plus thirteen, twenty three thousand plus forty eight hundred और माइनस फिफ्टी सिक्स हंड्रेड, तो ये आ जाएगा seventy three thousand two hundred, ठीक है। अब यहाँ पे ऊपर रख दो आप seventy three thousand two hundred और अब आप सॉल्व करोगे तो आपको सब्सिडी मिल जाएगा। क्लियर है, sixty one thousand seven hundred plus four thousand plus three hundred plus nine thousand, seventy three thousand two hundred is equal to seventy five thousand minus subsidies. अब सब्सिडी उधर भेज दो तो सब्सिडी प्लस में आ जाएगा, ठीक है, is equal to seventy five thousand minus seventy three two hundred, तो हमारा आंसर आ जाएगा अठारह सौ रुपये। तो एटीन हंड्रेड हमारा आंसर आ गया थर्टी फोर क्वेश्चन का। Question number thirty four, eighteen hundred आ गया आंसर। ओके, थर्टी फोर क्वेश्चन का आंसर जो है वो आ गया आपका एटीन हंड्रेड। डन है क्लास यहाँ तक, सब चेक कर लो अपना आंसर। तो ये आ गया आपका एटीन हंड्रेड। तो कोई भी क्वेश्चन अब आप कैलकुलेट कर सकते हो, पैटर्न वही है, तरीका वही है, सारा काम बिल्कुल सेम है। इजीली आप कोई भी क्वेश्चन कैलकुलेट कर सकते हो। सेम वही चीज़ देखो थर्टी फाइव में भी सेम वही चीज़ है। थर्टी फाइव क्वेश्चन देखो, आपको बोला ऑपरेटिंग सरप्लस निकालने के लिए, तो आप पता है क्या करने वाले हो ऑपरेटिंग सरप्लस। तो पहले ही दे रखा है जीडीपी एमपी, जीडीपी एमपी को कन्वर्ट कर देना एनडीपी एफसी में, फिर एनडीपी एफसी का फॉर्मूला लगा दोगे तो आ जाएगा ऑपरेटिंग सरप्लस। इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है, एक चीज़ बेमतलब की दे रखी है, income from entrepreneurship and property from rest of the world, यानी कि प्रॉपर्टी बाहर है उससे पैसा आया है तो उससे हमें लेना देना नहीं, उसको हटाओ।
चलो फटाफट जरा निकालो, पहले एक काम करो, सब लोग जरा निकालो और आंसर मुझे बताओ कितना आ रहा है। जीडीपी एमपी जो है वो 1050 है, इसे एनडीपीएफसी में कन्वर्ट करो और फिर फॉर्मूला पुट करो इनकम मेथड का, और आंसर जल्दी से बताओ सब लोग। दो मिनट है आपके पास, जल्दी से इसका आंसर बताओ। एनडीपीएफसी कितना है? 850 आया नब्बे एनडीपीएफसी, बाकी सब लोग निकाल के देखो। एनडीपीएफसी 850 आ रहा है क्या? फिर एनडीपीएफसी का फॉर्मूला पुट कर देना। एनडीपीएफसी सब लोग बताओ कितना आ रहा है। पहले एनडीपीएफसी निकालो फिर फॉर्मूला पुट कर दो एनडीपीएफसी का। कितना है सबका एनडीपीएफसी? एनडीपीएफसी आ गया है क्लास 850 और 250 आंसर भी आ गया। चलो वेरी गुड, सबका आंसर आ गया, मतलब आप सीख गए perfect. Komal well done, Nakul Sharma Navya सबका आंसर आ गया, ठीक है। आकाश 240 आएगा, 250 नहीं आएगा। खुशबू 250 नहीं 240 आना चाहिए। हाँ ठीक है 240, वो टाइपिंग मिस्टेक हो गई, समझ गया मैं। अमन करेक्ट है, नेहा भाटी करेक्ट, अर्चना करेक्ट, ठीक है, खुशी वेल डन। तो ये इस तरीके से 240 आएगा। ओके चलो, तो सबका आंसर आ चुका है क्लास। किसी को करवाना हो तो मुझे बता दो, नहीं तो मैं आगे चलता हूँ। किसी को करवाना, हाँ खुशी मैं समझ गया था, किसी और को करवाना है तो बता दो, मैं फिर आगे चलता हूँ। बताओ क्लास, किसी और को कुछ कराना है क्वेश्चन ये वाला या हो गया बताओ। सारे क्वेश्चन ऐसे ही हैं, देख लिए मैंने, कोई क्वेश्चन आपको ऐसा अलग सा नहीं है। सभी क्वेश्चन क्लास जो है वो बिल्कुल इसी पैटर्न में है, चालीस के चालीस क्वेश्चन, कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो बिल्कुल डिफरेंट हो। तो सारे क्वेश्चन बिल्कुल ऐसे ही हैं, आप आराम से बना लोगे। एक ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन देख लो। हालाँकि जब मैं थ्योरी पढ़ाऊंगा ना आपको, जब मैं थ्योरी पढ़ाऊंगा आपको तो मैं आपको समझाऊंगा डिटेल में कि रियल जीडीपी क्या होता है, नॉमिनल जीडीपी क्या होता है, मतलब आपको रियल में समझा पाऊंगा कि ये सब होता क्या है, समझ रहे हो बात को। लेकिन फिलहाल एक रियल जीडीपी का फॉर्मूला है जो आप ध्यान रखो। रियल एक बार पेपर में पूछा गया तीन नंबर में, real GDP is equal to फॉर्मूला जब थ्योरी समझाऊँगा ना तब आपको जब पढ़ाऊँगा थ्योरी, अब अगली क्लास से थ्योरी होने वाला है। Real GDP is equal to nominal GDP upon price index into hundred. ये तीन नंबर में बोर्ड के एग्जामिनेशन में पूछा गया था एक बार। तो नॉमिनल जीडीपी है डेढ़ सौ, रियल जीडीपी आपको निकालना है, प्राइस इंडेक्स वन ट्वेंटी है इंटू हंड्रेड, तो आप सॉल्व करोगे one fifty into hundred divide by one twenty, तो सॉल्व करके आएगा एक सौ पच्चीस, सॉल्व करके आएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। आगे बात समझ यहाँ तक। तो ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन में आपको निकालना क्या है, कैलकुलेट रियल जीडीपी, और नॉमिनल जीडीपी आपको दे रखा है प्राइस इंडेक्स, तो ये फॉर्मूला लगाना है। तो इसमें क्वेश्चन में क्या पता रियल और नॉमिनल दोनों दे दे आपको और बोले कि प्राइस इंडेक्स निकालो, तो कुछ भी निकालने के लिए बोल सकता है। फॉर्मूला आप यही लगाओगे, आपको निकालने के लिए कुछ भी बोल सकता है क्वेश्चन में फॉर्मूला, लेकिन आपको यही वाला ही लगाना है। क्लियर है यहाँ तक? तो ये हमारा क्लास हो गया, क्वेश्चन चैप्टर कंप्लीट। कोई डाउट, कोई दिक्कत परेशानी है तो बता दो क्लास। ट्वेंटी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, एक बार क्लास ट्वेंटी क्वेश्चन पे आना। ट्वेंटी क्वेश्चन क्लास सब लोग जरा ट्वेंटी क्वेश्चन ट्राई करो अपने आप, एक बार सब लोग बना के देखो, फिर मैं ट्वेंटी क्वेश्चन कराता हूँ आपको। आपको निकालना है एनडीपी एफसी, तो आप जो मेथड लगाओगे इसके अंदर, जो मेथड लगाओगे वो कौन सा मेथड लगाओगे क्लास बताओ जरा, एक्सपेंडिचर मेथड। तो एक्सपेंडिचर मेथड लगाओगे, एक्सपेंडिचर मेथड आपको लगाना है। तो आप चेक करो, प्राइवेट कंजप्शन एक्सपेंडिचर आपको दिया होगा, private final consumption expenditure in domestic market, तो डोमेस्टिक मार्केट में जो कंजप्शन है वो दे रखा है, ठीक है। और आपको गवर्नमेंट कंजप्शन एक्सपेंडिचर भी दिया होगा, ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन भी दिया है, नेट एक्सपोर्ट जो है वो माइनस में दे रखा है आपको। ट्राई करो फटाफट। इसमें ये दो चीज़ की वजह से आप ये शायद क्वेश्चन पूछ रहे हो ना, ये दो चीज़ें क्या हैं, आप इन दो चीज़ों की वजह से पूछ रहे हो। निकालो जीडीपी एमपी, बताओ कितना आ रहा है सबका। हाँ करेक्ट है, जीडीपी एमपी सब लोग निकालो कितना आ रहा है।
देखो प्राइवेट कंजप्शन दे रखा है 400। अब सब लोग समझ लो जरा कैसे निकालना है। GDP MP, GDP MP, private consumption दे रखा है 400, लेकिन ये डोमेस्टिक मार्केट में कंजप्शन है। तो भैया आपने जो डायरेक्ट परचेज बाय अब्रॉड है, purchase by abroad, purchase sorry direct purchase abroad by resident household, यानी कि हम लोगों ने बाहर से जो खरीदा है तो वो भी एक तरीके का कंजप्शन एक्सपेंडिचर है 50, लेकिन बाहर वालों ने जो हमारे यहाँ से खरीदा हम उसको माइनस करेंगे, वो कितना है 150। हमने बाहर से खरीदा है वो प्लस, बाहर वालों ने हमारे यहाँ से खरीदा है वो माइनस। ठीक है क्लास, यहाँ तक बाहर वालों ने हमारे यहाँ से खरीदा है तो वो माइनस, हमने बाहर वालों से खरीदा है तो वो प्लस। तो ये पूरा का पूरा हो गया consumption expenditure. Government consumption expenditure है 100, ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन आपको दे रखा है 100 और नेट एक्सपोर्ट दे रखा है माइनस का 20। सॉल्व करो कितना आ रहा है, 400 प्लस 50 माइनस 150 और माइनस का 20 आ रहा है 480। हमको निकालना क्या है क्लास, हमको निकालना है N, N D P F C निकालना है। गिवन क्या है, जी डी पी एम पी। तो ग्रॉस से नेट में आने के लिए माइनस डेप और एम पी से एफ सी में आने के लिए माइनस एन आई टी। डेप्रीशिएशन आपको दे रखा है कितना, 20 और N I T net indirect tax दे रखा है 60, तो हमारा आंसर आ गया 400। तो यानी कि ये चीज़ आपको करना था, बस आपको ये दो पॉइंट देना, ये प्लस करना है, ये माइनस करना है। Direct purchases abroad by resident, भैया एक मुझे बात बताओ, कंजप्शन एक्सपेंडिचर का मतलब क्या होता है कि आपने कंजप्शन पे कितना खर्च किया। तो मैंने देश से खरीदा 400 का सामान, विदेश से खरीदा 50 का सामान, तो ये 450 हो गया। फिर विदेश वाले ने जो यहाँ से खरीदा उसको माइनस करेंगे, वो 150 माइनस हो गया कि वो हमारे कंजप्शन को कम करेगा, तो ये आ गया 400। तो सारे क्वेश्चंस मैंने करा दिए आप लोगों को, आंसर भी आप लोगों का आ गया। अब वन टू फोर्टी आप आराम से खत्म कर लेना। नेक्स्ट क्लास में हम इसकी थ्योरी पढ़ेंगे और थ्योरी जो है वो कंटिन्यू करेंगे इसकी, ठीक है। तो यहाँ तक आप पढ़ लेना, अगली क्लास में हम लोग कंटिन्यू करेंगे थ्योरी के साथ। कोई डाउट हो तो ग्रुप में पूछ लेना।